हेलो फ्रेंट्स, वेलकम तो एडुकेशन शेल्फ लाइफ, आप रुदी अगरवार और आज हम बात करेंगे आपके 15 दिन बचे हैं एम्स में तो आप किस तरह से अपनी स्ट्राटिजी प्रिपेर करें कि 15 डेज में आपका कोर्स भी कंप्लीट हो जाए और आपको कॉन्फि सकती हैं और जनका अच्छा नहीं हुआ है उन्हें निराश होने की ज़रत नहीं है क्योंकि ऐसा नहीं है कि अगर आप नीट नहीं कर पाए तो आप एम्स क्लिएर नहीं कर पाएंगे एम्स का भी लेवल जो है वो थोर टाफ इसले बढ़ जाता है क्योंकि उसमें घर केमिस्ट्री भी इजी आती हैं बस फिजिक्स जो है हमारा पॉर्शन वो थोड़ा सा तफ आता है तफ भी नहीं बोलेंगे उसको मॉडरेट तुट बोल सकते हैं तो उस पर हमें ज्यादा ध्यान देनीक इतना जरूत नहीं है इतना तो आपने पड़ी लिया होगा नीट के ल तो किस तरह से पहले हम बात करते हैं एंस है क्या हमारा एंस में कैसे कैसे अग्जाम होगा आपका तो इसी लिए अगर आप लोगों को आपको थोड़ा सा सीखना है मैंसे मैं hope करती हूँ कि आप लोगों ने सीख लिया होगा, थोड़ा बहुत इसको हमेशा याद रखना चाहिए कि आपका computer-based exam में वो आपके pen paper से काफ़ी different होता है, तो उसमें आपको सब चीज का coordination आना चाहिए, कब mouse उठाना है, आपको कब keyboard पर हाट डालना है, वो सब चाहिए वो assertion reasoning हो, चाहिए वो physics के हो, चाहिए chemistry के हो, चाहिए bio के हो, और चाहिए वो हमारे GK के questions क्यों ना हो, marking scheme ध्यान रखनी है, 200 questions होता है हमारे, जो की 200 number के ही होता है, simple है, one mark for each correct answer and एक wrong answer के लिए आपका minus one by three होता है, यानि कि 0.33 marks आपका negative में जाता है, अगर आपने एक answer गलत दिया तो, अगर आपने attend नहीं किया, तो आपको कोई mark नहीं मिलेगा, then 3.5 गंटे का हमारे examination होता है, वैसे हमारे most commonly जो need to अगरा है, वो 3 गंटे के होता है, लेकिन aims जो है, उसे 3.5 गंटे का time दिया जाता है, तो आप ये मान के चलो, कि आपको 3 गंटे में बाकी जादा, कोशिश करो कि 3 गंटे में आपका एक paper जो है, पूरा हो जाए हमारा, चाहिए वो PCP हो, चाहिए जीके हो, चाहिए कुछ भी हो, फिर आदा गंटा जो है, आपको revise करने में लएगा, आपने सही जगे जो है, भरे हैं या नहीं गोले, या फिर अगर आपने कोई question hold तो उसे देखने का time मिल जाएगा, ठीक है, total number of questions कितने है हमारे 200, उसका भी मैं अभी distribution बताऊँगी, कौन-कौन से किते किते questions किस-किस subject से आते हैं, और जो examination का medium है, या तो English में आपका paper, या फिर Hindi में आएगा, जो भी आप opt करते हैं, ठीक है, so, अब देखते हैं, distribution कैसा र biology में मिला के, 60 questions आते हैं, zoology और botany के, फिर general knowledge जो है, उसे हमारे 10 questions आते हैं, जिसमें GK, current affairs वगरा आती है, आपकी history, quality, geography, जो है, इंडिया की, वो सब, और aptitude और logical thinking के जो questions है, वो आते हैं, आपके 10, aptitude के कैसे, जिसे suppose कर आपको बोल दिया, कि एक जना जो है, वो सीधे जा starting points हो, कितना दूर है, इस type के questions आते हैं, जो कि बहुत ही easy होते हैं, अब हर question का एक mark है, इबाद ध्यान रखना है, तो 200 questions है, with 200 marks, और जैसा मैंने आपको पहली वाली slide में बताया था, एक question गलत करने पर आपके, minus 1 by 3 negative 40 है, अब इन में क्या है, physics, chemistry, geology में, जो हमारे 20-20 questions है, ह हमारे जो MCQ type होते हैं, छीक है, MCQ मतलब ABCD जिन में option आता है, अला कि assertion reason में भी ABCD option आता है, पर उनको एक अलग category बना देते हैं, तो 140 आपके बिलकुल pure MCQ वाले आते हैं, और 60 questions जो हैं आपके, वो assertion reasoning के आते हैं, जिसमें 20-20 each physics chemistry bio के आते हैं, ये बात ध्यान रखनी है, assertion score कर सकते हो, chemistry पे relatively easy आती है, तो उसमें भी आप अच्छा score कर सकते हो, physics में ये है, कि जितने question आपको आ रहे हैं सीधे-सीधे या थोड़ा सा दिमाग लगाने पर, उन्हें solve कर लो, ये नहीं है कि आपको 200 में से हैं 190 questions attempt करने हैं, 185 questions attempt करने हैं, जितने questions attempt करो, वो सही हो, इस तरह से आप question attempt करो, negative marking बहुत कम करवानी है, क्योंकि सबसे ज़्यादा score आपका down negative marking की वज़े से ही होता है, इसलिए जितने questions attempt करो, कोशिश करो कि वो सारे सही हो, या उन्हें से थोड़े बात गलत हो सकते हैं, सारे तो सही नहीं होता हैं कभी किसी के, लेकिन फिर भी maximum percentage सही questions की रखो, ठीक है, अब हम देखते हैं कि total number of seats क्या है हमारे aims में, तो 15 aims में जो है, इस बार हमारा admission होगा 2019 में, जिसमें total 1207 seats हैं, अब उन aims के एक बार मैं नाम ले देती हूँ आपको, New Delhi, सबको पता है हो तो, बोपाल, भुबनेश्वर, गुंटूर, जोदपूर, नाकप पतना, रायपूर, रिशिकेश, भटिंडा, देयोगड, गोरकपूर, कल्यानी, रायबरेली और तिलंगदाना, यहाँ पे सब aims हैं, जिनमें इस साल admission होगा, total 1207 seats हैं हमारी, जिसमें से 600 seats जो हैं, वो जनरल category की हैं, 324 जो हैं, वो OBC की हैं, उसके बाद 180 आती हैं हमारी SC की और 87 seats जो हैं, वो हैं हमारी ST की, तो इस तरह से यह category wise seats distribution है, अब देखो एक यहाँ पे है, कि अगर आपको डेली में seat acquire करनी है, general category में, तो आपको 160 plus number लाने होगे, तभी आपको वहाँ seat मिल सकती है, ठीके 100 seats हैं हमारे लिए, तो हमें 160 plus आपका score होगा, तब आपको new Delhi aims में seat मिलेगी, अगर आप general category से हो, OBC से हो तो 140 plus, SC SCST से हो तो 120, 130 plus आपको लाने होगे, बाकी सब aims में यह है कि आप 100 plus लाओगे, 80 plus लाओगे, अगर general में हो तो आपको 100 plus, 120 plus आपको चाहिए, क्योंकि बाकी aims में cutoff थोड़ी नीचे जाती है, लेकिन डेली aims के लिए cutoff हाई जाती है, तो उसके लिए आपको अच्छा prepare करना होगा, दूसरी बात, अगर आपके 50% marks आते हैं, तो ही आपको call letter आएगा, मतलब आप qualify करोगे aims के लिए, जब रही नहीं आपको seat मिले ही, यह सिरफ qualification के लिए, आप qualify कर गए हो, आपको आपको अब मैं आपको strategy बताऊंगी कि किस तरह से आपको तीनो subjects और हमारा जो additional में GK और aptitude है, उसे prepare करना है, तो पहले हम चलते हैं biochemistry of physics की तरह, तो देखो, biochemistry physics, मैं होब करती हूँ कि आप सबने need के लिए preparation की होगी, तो उसमें आपने NCRT भी पढ़ ली होगी, questions भी solve किये होगे कम सकम NCRT तो पढ़ी ही होगी सब की, physics की इतियत नहीं पढ़ते हैं हम, लेकिन questions solve कर लेते हैं, जो हमारे notes है, school के notes है, coaching के notes हैं, तो अब आपको कोई भी chapter पढ़ना नहीं है, क्योंकि अब ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं, तो हम यह नहीं कि chapters में time बरबात करें, हाँ यह ह लगता है कि एक बार उसे revise करना चाहिए, genetics वगेरा हो थोड़े hard पढ़ते हैं, तो उस टाइप की chapters आप revise कर सकते हो, उस revision में भी आपको bio की, जो NCRT उसे पढ़ने की ज़रत नहीं है, आप मेरे lectures देखो, मैं आपको यहाँ पर link दे रही हूँ, 11th और 12th NCRT bio की playlist के, तो आप आपको जो भी chapter चूट गया है या आपको लगता है कि कोई chapter मुझे revise करना चाहिए, वो आप इसमें से करो, आपका आधा एक घंटा, देर घंटा maximum में वो chapter revise हो जाएगा, NCRT से पढ़ोगे तो आपको पूरा दिर लग जाएगा, छीक है, तो इस तरह से हमें bio prepare करनी है, कि हम हमें आप NCRT नहीं पढ़ने हैं, हमें सिरफ questions solve करने हैं, वो तीनों में ही करने हैं आपको, bio, chemistry, physics, तीनों में आपको अब सिरफ questions solve करने हैं, जितने जादा questions solve कर सकते हो, उतने कर, इसी तरह से chemistry में भी है, कि अगर आपका कोई topic चूट गया है, तो उससे आप पढ़ सकते हो NCRT में से, कुछ topics मैंने भी ले हुए हैं, chemistry के, उनकी भी playlist में यहां पे दे रही हूँ, आपको 11th और 12th की, तो अगर उन में से कोई chapter है, आपका जैसे मैंने D block ले रखा है, P block ले रखा है, F block ले रखा है, तो उस type के chapters आप एक बार revise कर सकते हो, क्योंकि जो trends होते हैं, अगर आप लोगों के पास है तो, तो HC वर्मा से अगर थोड़ा आप questions solve करोगे और आपको questions आ गए, तो exams में बहुत help मिलेगी आपको, exam में बहुत easy लएगी आपको physics, और अगर नहीं करनी है, तो it's okay, मत करो, जितनी कर रखी है prepare, उसको ही अच्छी तरह से जो है, उसी पे, उसे अच्छी तरह से पढ़ जाना, chemistry में भी जो chemistry in everyday life वाले जो chapters, जिसमें से neat में से question नहीं आते हैं, उसमें question आते हैं, aims में, ठीक है, तो जो इस type के है, d, f, p, block है, chemistry in everyday life है, उस तरह के जो chapters हैं, उन्हें एक बार read out कर लेना, ज्यादा pages के भी नहीं है, वो chapters छोटे छोटे से हैं, तो उन्हें एक बार पढ़ सकते हुआ, ठीक है, बस यही है कि हमें questions questions solve करने हैं, aims explorer करके एक book आती है, जिसमें topic wise जो है, MCQs दिये हुए हैं, हर chapter के, उसे solve करो, जितने ज़्यादा हो सके solve करो, और previous years के papers जो हैं, उन्हें solve करो, कम से कम, 10 साल के papers तो आपको solve करने ही कर करो, साधे तीन, साधे तीन गंटे, साथ गंटे आप आराम से दे सकते हो, नहीं हो, तो एक एक paper तो आपको solve करना ही है, एक paper तो solve करने की ठहा नहीं है, साधे तीन गंटे तो दे नहीं है, एक दम बैठ जाओ, करके बाड़ बगर आपने बंद कर लो, कोई noise pollution नहीं, कुछ ममी सकाओ, ममी भार जाओ, आप मेरे कमरे में मताना, सब कुछ पहले ही करके बैठो, साधे तीन गंटे आपको वहाँ sitting देनी है, जब ही आप aims crack कर पाओंगे, ठीक है, तो यह हो गया हमारा PCB के लिए आपको किस तरह से strategy follow करनी है, दो चीज़ें और आती है हमारी, जो कि 10-10 number की आती है, यह भी 10 number का आता है, और यह भी 10 number का आता है, तो यह मतलब नहीं है कि 20 number ऐसी छोड़ दिये, आप आराम से 20 number में से 15 points जो है वो कमा सकते हो, अगर आप इनको अच्छी तरह से देखो, इसके लिए चिंता करने की कोई ज़रत नहीं है, कल से मैंने GK की सीरीज चाल इसलिए टेंशन लेनी की ज़रत नहीं है, और अगर आप और current affairs देखना चाहते हो, तो आप मेरे चानल पर विजिट करो, मेरे चानल पर प्लेलिस्ट में आपको हर एक महीने के अलग-अलग current affairs के वीडियो मिल जाएंगे, एपरिल तक के आपको सारे compilation मिल जाएंगे, मैं तो आपको उनकी PDF डाउनलोड करनी है, तो आप मेरे वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो, मेरे वेबसाइट पर जैसे ही आप जाओगे, free PDF नाम का एक section मिलेगा आपको, उस पे आप free PDF वाले पर click करोगे, तो आपको पहला ही जो है, एक button मिलेगा, जिस पे current affairs compilation लिखा होगा, त उसमें आप जाओगे तो आपको compilation मिलेंगे 2018-2019 के, तो आप 2018 के compilation जितने भी महीन हों के आपको डाउनलोड करने है, January से December तक के हैं, और 2019 के January से April तक के compilation मैंने वहाँ provide करवा रहे हैं, तो आप वहाँ जाकिए उन news को पढ़ भी सकते हो, ठीक है, बाकी, मैं रोज आपकी GK के current affairs लोगी, जिससे आपको जो है, बहुत अच्छी practice हो जाएगी, अगर आप सरफ वो भी पढ़ जाओगे, तो आपके बहुत अच्छे number आएगे, दूसरी बात, अगर आप लोग कहोगे, तो मैं aptitude के भी questions का series जो है, वो ले लोगी, लेकिन उसके लिए आप लोगो को comment section में मुझे बताना होगा, कि आपको aptitude की preparation करनी है या नहीं, तो मैं उसके भी lectures आपके ले सकती हूँ in 15 days में, आपकी वो भी prepare हो जाएगी, जिके के मैं ले रही हूँ, तो जिके के जो मेरे lecture से उन्हें देखना मत बूलना, बहुत important है, अगर आप लोगो को उसकी PDF चाहिए, तो परणूरा हुआ हो, हमें उससे कोई मतलम नहीं, एक नए सीरे से अपनी preparation चालू करनी है, aims crack करनी के लिए 2019 का, और अगर आप लोग 2020 के लिए aim कर रहे हो, तो वो अलग बात है, उसके लिए मैं strategy अलग से लेके आऊँगी, जैसे हमारा aims का exam खतम होगा, NEET 2020 और aims 2020 के लिए जो टाइम पर, ठीक है, जितने questions आ रही हैं, उतने questions solve करो, ज्यादा question solve करने की ज़रत नहीं है कि out of the way जाके आप questions solve कर रहे हो, एक और चीज़ बतानी थी मुझे, assertion reasoning आप कैसे solve करोगे, assertion reasoning के question ऐसे आते हैं, जिसे assertion में आपको एक point दे दिया, और फिर reasoning में आपको एक point दे द दूसरा option आता है, assertion reason दोनों correct हैं, लेकिन reason जो है, वो correctly explain नहीं करता है assertion को, तीसरा जो हमारा option आता है, assertion सही है, reason गलत है, और चौता option आता है, assertion false है, और हमारा reason सही है, तो यह जो दोनों last के option हैं, यह तो आप easily solve कर सकते हो, क्योंकि आपको sentence based पता चल जाएगा कि assertion सही ह लेकिन जिसमें दोनों सही हैं, तो आप A और B में से कैसे tick मारोगे, वो मैं आपको बता देते हूँ, जैसे एक question मैं पूस्ती हूँ आपसे bio का ही है, assertion reason का, पहला है, assertion क्या है, इसका, when the availability of the essential nutrient falls below the critical concentration, deficiency symptoms appear, तो जब availability essential nutrients की, एक crucial concentration है, critical concentration से नीचे जाती है, तो deficiency symptoms आने लगत है, reason क्या है, critical concentration is that limited concentration of the essential element below which growth of the plant is reduced, तो reason में क्या दे रखा है, कि critical concentration वो limited concentration है essential element की, जिसके नीचे जो plant की growth है, वो reduce हो जाती है, तो इसका answer जो होगा A, क्योंकि critical concentration वो optimum concentration है हमारे essential elements की, जिसके नीचे जो growth है plant की, वो reduce हो जाती है, और इसी वजह से यही reason है हमारा, कि क्यों जब भी deficiency symptoms आते हैं वो इसलिए आते हैं क्योंकि critical concentration जो हमारी कम हो जाती है तो जब भी assertion reasoning का इस type का question आया आपका जिसमें A या B आपका option होने वाला हो तो उसको इसी तरह से solve करना होगा कि critical concentration ऐसी है जिसके जिसके हम मैंने अभी बताया क्योंकि जो critical concentration है वो कम हो गई थी तो because लगा देना है आपको assertion के बाद जैसे कोई भी आपके question आ गया कोई भी assertion आ गया जैसे he is hurt because he was riding bicycle and he fell off तो यह है कि हमारा assertion क्या है he is hurt in the ankle ऐसे लिखा हुआ he is hurt in the ankle फिर हमने because लगा दिया इसके पीछे खुद के मन से फिर reason में लिखा हुआ है because he was riding a bicycle and he fell off तो यह उसका reason correct हो गया तो अगर वो उसके because के साथ साथ चल रहा है उसके एक row में आपका एक sentence बना रहा है तो a option हो जाएगा और अगर वो दोनों option सही है लेकिन वो b जो है या reason जो है तो उसको हम बोलेंगे B छीक है हमारा B option हो जाएगा तो इस तरह से हमें assertion reasoning के questions जो है वो solve करने हैं ये बात ध्यान रखनी है assertion reasoning के 60 questions आते हैं तो उसमें कम से कम आपको 50 questions जो है वो solve करने होंगे correct तरीके से tension लेने की कोई जरूत नहीं है देखो aims का exam है तो वो सरफ एक बड़ा बड़ा exam है वो prestigious college में admission होता है इसलिए लोगों का हवा बना हुआ है डर की कोई जरूत नहीं है आराम से जो है paper calmly solve करो और ये बात भी नहीं है एक बात और कि जैसे suppose करो आपने first question read out किया आपको नहीं आया second question read out किया फिर भी नहीं आया starting to 10 questions आपको आईगी तो आप panic mode में चले जा तो ऐसा नहीं करना है अगर आपको वो 10 questions नहीं आया है उस page को ही छोड़ दो last से start करो paper के last यानि की 200th question से अगर वो भी नहीं आ रहा है बीच में कहीं से भी पकड़ लो जो भी question तुम्हें दिखाई दे रहा है कि हाँ ये आता है उस question को solve करो ऐसा नहीं है कि पहले starting से ही solve करना है या last से ही solve करना है या भीच में से ही solve करना है और जैसे जैसे question solve करते जाओ और तुम्हें ये पता है कि ये question जो है वो बिलकुल पक्का है मेरे लिए तो उस पे टिक लगा दो हाथ की हाथ बाद में answer sheet जब भड़ते हैं ना last में चाहे वो computer base में भर रहे हो आप चाहे return में भर रहे हो बहुत दिक्कत आती है ही कहें? इसी तरह से solve करना है अगर आपका computer base में इस तरह से आता है कि वहीं आपको इसा भी questions उठा सकते हो तो question उठाओ नहीं तो उनको review पे डालते जाओ अगर आपका suppose करो line wise ही आ रहा है आपकी computer में कि 1 to 10 आएगा 1 करोगे उसके बाद ही second appear होगा 3rd appear होगा तो उन्हें review पे डालते जाओ उन्हें छोडते जाओ बाद में उनको solve कर डिना कोई दिक कर नहीं आगे बढ़ते जाओ जो question आ रहा है उस पे tick मारते जाओ ठीक है इससे आपका time waste नहीं होगा नहीं तो एक question प्याटक जाओगे तो पता लगा कि पंदरा मिनिट उसी पे waste कर दिया तो वो चीज नहीं कर दिया ठीक है मेरी best wishes आप सब लोगों के साथ है जैसा मैंने strategy बताई है उससे solve करोगे तो आप पका से आपका aims जो है वो clear हो जाएगा ठीक है तो इस video को देखना मत बूलना और अपने जितने भी friends है तुमारे जो aim step 2020 के लिए focus कर रहे हो चाए 19 के लिए focus कर रहे हो उन सब को channel के बारे में बताओ वीडियो के बारे में बताओ और यह video जो है जितना ज्यादा हो सके अपने friends के साथ share करो WhatsApp, Facebook सब पर हो तुम लोग मुझे पता है तो इसलिए सब जगे जहां पर भी तुम अभी फिलाल के लिए active हो सब जगे share करो even message से base दो या phone करके बता दो यह वाला channel है उस पर यह video देखो तो वो चीज़ है तो यह एक काम मेंड़े करना होगा आप लोगों को कोई और चीज़ पूछनी है तो मेरा Facebook पेज का link भी नीचे है वहाँ पे मुझे message करो कोई बड़ी problem है आपके अगर कुछ नहीं हो पा रहा है तो वो भी मैं आपकी solve करोगी आप से बढ़ाई नहीं हो पा रही है revision नहीं हो पा रहा है तो उस तरह की strategy किस तरह से आपको follow करनी है वो भी मैं बता हूँ ठीक है तो like कर देना, share करना अपने friends के साथ चैनल को subscribe कर देना और subscribe करने के बाद जो पहल आइकन है उसे दबा देना और आपको लोगों को notification मिल जाएगा और कुछ नहीं होगा जैसी वीडियो अपलोड होने वाला होगा वैसे ठीक है Twitter, Facebook, Instagram, GradeUp इन चारो जगे पे भी आप मुझे follow कर सकते हो सबके link description box में है कोई भी problem है, comment section में मुझे से बात करो ठीक है आज के लिए बस इतना ही That's all for today guys All the very best for AIM 2019 Bye Bye